इम्रान मसूद की कॉंग्रेस में वापसी योपी की राजनीती में चर्चित और अप्रभावशाली मुस्लिम ने ता इम्रान मसूद ने बसपा से निश्कास से तो होने के बाद आज जब फिर से कॉंग्रेस का हाथ ठाम लिया है इम्रान मसूद ने दिल्ली में समर्थकों के साथ कॉंग्रेस जोईन की संगठेन महासचिव केसी वेडु गोपाल ने उन्हें सदसिता ग्रहन करवाई 2022 के चुनाओं से पहले इम्रान मसूद कॉंग्रेस छोड़ कर समाजवादी पार्टी में गये थे लेकिन 2022 में उन्हें विधान सभा चुनाओं में टिकट नहीं मिला तो वो सपा छोड़ कर बसपा में चले गये थे लेकिन वो हाथी पर भी लंबे समय तक सवार नहीं रहे उन्होंने बसपा में रहते हुए राहुल गांधी की तारीब भी कर दी जिसके चलते पार्टी ने इम्रान मसूद को निश्कासित कर दिया था देखिए ये रिपोर्ट इम्रान मसूद ने पकड़ा हाथ का साथ कॉंग्रेस सपा बसपा अफ़िर से कॉंग्रेस में इम्रान मसूद 1987 में राशनीती में आये 2001 में चुनौव नगरपालिका सहरनपुर में चेर्मेन के पत पर लड़े लेकिन हार का सामना करना पड़ा 2006 में नगरपालिका के चेर्मेन बने मुझफराबाद सीट से 2007 में निर्दलिये विधायक रहे इम्रान 2013 में कॉंग्रेस में शामिल हुए विधान सभाचुनाओं 2022 से पहले जन्वरी में कॉंग्रेस छोड़ दिया इसके बाद समाजबादी पार्टी का दावन धाम लिया इम्रान को सपा का टिकेट नहीं मिला इम्रान ने सपा को अलविदा कहे कर बस्पा में एंट्री मारी हाली में इम्रान ने राहुल गांधी की तारीफ कर दी थी इसके बाद उन्हें बस्पा से निश्कासित कर दिया गया इम्रान मसूत की कॉंग्रिस में एंट्री के बाद लोगसभा चुनाओ का समीकरण भी बदल सकता है इम्रान मसूत की मुस्लिम समाज के वोटरों में काफी अच्छी पकड़ है कॉंग्रिस पहले से ही इंडिया गडबंदन में शामिल है यदि इम्रान को लोगसभा चुनाओ का टिकेट मिलता है तो वाद मुस्लिम वोटरों को साथे में कामियाब हो सकते है इम्रान मसूत पहले भी तीन बार सहारनपूर लोगसभा सीट से चुनाओ लड़ चुके है हाला के उन्हें जीत नहीं मिल सकी थी लेकिन हर बार चुनाओ हिंदु मुस्लिम हुआ ऐसे में भाजपा और गडबंदन के बीच काटे की टकर हो सकती है जिसमें जीत हार का अंतर बेहत कम रह सकता है यूपी के दिगच मुस्लिम नेता इम्रान मसूत की सियासी राह एक बाफिर चर्चा में है उनका राजनीती करियर काफी दिल्चस्प रहा है राजनीती में धाक रखने वाले परिवार में जर्में इम्रान 2006 में सहारनपुर नगर पालिका के चेर्मेन बने थे वहाँ 2007 में सपा से टिकेट मांगा टिकेट ना मिला तो नर्दली चुनाव लड़कर जीते बता दे कि 2012 में कॉंग्रिस में इम्रान शामिल हुए थे लेकिन यहाँ भी नंबे समय तक नहीं टिके लेकिन इसके बाद वह किसी एक पार्टी में नहीं धेरे अपने मन की बात खुल कर कहने वाले इम्रान मसूद का जन्म सहारनपुर के गंगो में हुआ था इम्रान का परिवार इलाके में काफी प्रभाव शाली था इम्रान मसूद के दादा काजी मसूद का इलाके में रसूब था इम्रान के चाचा रशीद मसूद केंदर की राजनीती में भी काफी सक्रिये थे वह केंदरी मंत्री भी रहे 1971 में इम्रान मसूद का जन्म हुआ तब उनके चाचा रशीद मसूद अलीगर मुसलिम यूनिवसिटी में पढ़ाई करके राजनीती में उतर चुके थे इम्रान जिस परिवार से तालू रखते हैं उसकी सियासत में धाक थी इसके चलते इम्रान ने बच्पन से ही राजनीती गाब का खारा सीख लिया इम्रान मसूद ने सिर्फ बारवी कक्षा तक पढ़ाई की लेकिन कम उम्र में ही वाव पॉलिटिक्स में एक्टिव हो गया इम्रान ने अपने चाचा के नक्षे कदम पर चलते हुए राजनीती में आने का फैसला किया इम्रान 2006 में सहरनपुर नगरपालिका के चेर्मेन बने इसके बाद 2007 के विधासभा चिराओ में इम्रान मसूद ने समाजबादी पार्टी से टिकेट मांगा लेकिन उन्हें टिकेट नहीं दिया गया इस चुनाओं में समाजबादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंग की सरकार थी जगदीश राणा सफा सरकार में कैबिनेट मंतरी थे इमरान मसूद ने जगदीश राणा के खिलाब निर्दली प्रत्याशी के रूप में ताल ठूग दी इमरान ने निरदली प्रत्याशी के रूप में सपा की जग दी शराणा को छुनाओ हरा दिया और विधायक बन गए इसके बाद उत्तरप्रदेश में बस्पा की सरकार बनी मायावती की पांच साल की सरकार के दोरान इमरान निरदली ये विधायक रहे फिर 2012 विधान सभाचिनाओं से पहले काजी रशीद मसूद और इम्रान मसूद की टिकेट बटवारे को लेकर सपा हाई कमान से ठन गए लिहाज उन्हें पार्टी को छोड़ दिया और पूरे परिवार ने 2012 के विधान सभाचिनाओं से ठीक पहले कॉंग्रिस जोइन कर लिए आज के इस हालात में जिस हालात में हमने कॉंग्रिस को जोइन करने का काम किया चुकर राहुल जी की यातरा के बाद पूरे देश में एक महल बना और मैंने दूसरी पार्टी में रहते वे भी इस बात को कहा था कि राहुल जी परिवर्तन के वाग हैं और देश की राजनीत के अंदर परिवर्तन लाने का काम करेंगे और वो असर उसका हिमाचल के और करनाटक के चुनाव में दिखाई दिया जब प्रियंका जी ने जाकर के परचार किया और परचंड बहुमत के साथ दोनों स्टेट में सरकार आई और अब चार स्टेट में इंशाला और आने जा रही है अभी राजी भाई ने मुझसे सुभाई पूछा था तो मैंने ये बात बताई थी कि मैंने कार्य करता है जितने लोग हैं मेरी ताकत हैं इनके वज़ा से ही मैं पार्टी छोड़ कर गया था और मैंने मिटिंग बुला कर के अपने सब लोगों को 18,000 आदमी था सारनपूर में पूछा था कि आप लोगों ने मेरा जो पेंडूलम बना दिया अब बताओ मैं क्या करूँ अब आप कह रहा हो कि मैं कॉंग्रेस में चला जाओं लेकिन मैं चला तो जाओंगा लेकिन एक वादा आप से लेना चाहता हूँ कि अब मेरे साथ कोई आप जुलम ना करना चुक्कि अब मैं मानूगा नहीं और यह पते है कि अगर अब कॉंग्रेस में जाओंगा तो फिर कबर तक कॉंग्रेस के अंदर रहूँगा आपको बता दे कॉंग्रेस के टिकेट पर उन्होंने 2012 का नकड़ विधाल सभा से चुनाव लड़ा हालाकि इस चुनाव में विजीत का स्वाद नहीं चक पाए समय बीता और इमरान का मन बदल गया उन्होंने एक बार फिर से राजनीतिक करवट ली और 2014 में वा सपा में शामिल हो गए इमरान को सपा ने सहरनपुर लोग सभा सीट से टिकेट दे दिया लेकिन चाचा ने उनका टिकेट कटवा कर अपने बेटे शाजान को दिला दिया परिवार में तलवारे खिच गई इमरान मसूद ने कॉंगरेस से टिकेट ले लिया एक तरफ मोदी लहर थी दूसी तरफ परिवार आमने सामने आ गया इसी चुनाव के दोरान मोदी के खिलाफ दिया गया इमरान मसूद का विवादित बयान भी चर्शा में आया परहाल इमरान राश्ट्री मीडिया का केंडर बन गए मोदी लहर के बावजुद 2014 के लोगसबा चुनाव में सहरन पूसीट से इमरान मसूद को 4 लाग से जादा वोट मिले वो बिजेपी के राखव लखनपाल से करीब 65 वोटों से हार गये थे दरसल चुनाव हार कर भी इमरान खुद को एक मजबूत नेता के रूप में स्थाबित कर चुके थे Special Dex Gay News इंडिया